भारतिय इस पात और लोह दातु काला की कहानी हम टिपो सुल्तान के एक मशूर किस्ते से जुरू करते हैं। ये वही टिपो सुल्तान है जिन्होंने 1709 तक मेशूर परशाशन किया और अंग्रेजों से चार लड़े या लड़ी और हाथ में तरवार लिए लड़ते लड़ते शहीद होगे। टिपो सुल्तान की विश्वविक्यत तलवाद आज इंग्लेट के संग्रेल की बहुमल्य संपत्ती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि टिपो की तलवार इतनी खास क्यों थी। दरसल इस तलवार की धार इतनी सक्ता और पेनी थी कि वह दुश्मान के लोह कवच को भी आसनी से चीर सकती थी। इस तलवार में यह गोन कारवन की आधिक मात्रा वाली वटूच नामक स्टील से पैदा हुआ था जो पूरे दक्षिन भारत में बनाया जाता था। इस वटू स्टील की तलवार बहुत पेनी और लहरदार होती थी। इनकी यह बनावट लोहए में गड़े कारवन के बेहत सुश्माकनों से पैदा होती थी।